नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। एनसीपी नेता Nawab Malik को लेकर एनसीबी के गवाह किरण गोसावी ने बड़ा खुलासा किया है। किरण गोसावी ने कहा है कि Nawab Malik के हाथों प्रभाकर सैल बिक चुका है। आपको बता दें, प्रभाकर सैल जो कि किरण गोसावी का बॉडीगार्ड है और हाल ही में उसकी तरफ से एक सोशल मीडिया पर हलफनामा जारी किया गया था, जिसमें उसने न सिर्फ किरण गोसावी बल्कि एनसीबी के जोनल डायरेक्टर SameerWankhede पर भी बेहद गंभीर आरोप लगाए थे। किरण गोसावी के बॉडीगार्ड प्रभाकर सैल ये दावा कर रहे हैं कि दरअसल आर्यन खान को बचाने के लिए 25 करोड़ की डील हुई थी। ये डील 18 करोड़ में डन हुई थी और ये डील किरण गोसावी ने की थी और वही SameerWankhede को पैसे पहुंचाने वाले थे। लेकिन इसको लेकर अब किरण गोसावी सामने आए हैं और उन्होंने India टुडे से बातचीत करते हुए कई बड़े और सनसनीखेज खुलासे इस पूरे मामले में किए हैं। उन्होंने कहा है कि 25 करोड़ की डील का जो आरोप लगाया जा रहा है वो पूरी तरीके से गलत है, लेकिन वहीं अब प्रभाकर सैल को लेकर उन्होंने बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने कहा है कि Nawab Malik ने प्रभाकर सैल को इस काम के लिए टू बीएचके फ्लैट दिया है। इतना ही नहीं, पैसे भी न-, लगातार Nawab Malik दे रहे हैं। ये भी बड़ा खुलासा उनकी तरफ से किया गया है। साथ ही उन्होंने कहा है कि 25 करोड़ की डील में कोई सच्चाई नहीं है और ये सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टिगेशन को खराब करने के लिए तमाम चीजें की जा रही हैं। इसकी पूरी जांच होनी चाहिए। प्रभाकर सैल ने जो एफिडेविट जारी किया है उसकी जांच होनी चाहिए। इतना ही नहीं, प्रभाकर सैल की कॉल डिटेल खंगाली जाए और उससे पता चलेगा कि आखिर इस पूरे मामले में कितनी सच्चाई है। तो किरण गोसावी वो शख्स हैं जो आर्यन खान के साथ सेल्फी लेते नजर आए थे और उसके बाद वो सामने नहीं आए। जाहिर तौर पर उन्होंने अपनी जान को खतरा बताया है। उन्होंने कहा है कि उन्हें लगातार धमकियां मिल रही हैं, उनके साथ डील करने की कोशिश इस पूरे मामले में की जा रही है। लेकिन Nawab Malik जो लगातार एनसीबी के जोनल डायरेक्टर SameerWankhede को घेरने की तमाम कोशिशें कर रहे हैं, इस पूरी जांच को किस तरीके से प्रभावित किया जाए इसकी कोशिशें Nawab Malik की ओर से लगातार जारी हैं। लेकिन Nawab Malik की मुश्किलें अब बहुत ज्यादा बढ़ चुकी हैं। एक तरफ इस पूरे मामले में जो एनसीबी की 5 सदस्यीय टीम है वो दरअसल Delhi से Mumbai रवाना हो गई है। ये विजिलेंस टीम जो है वो तमाम आरोपों की जांच करेगी जो SameerWankhede पर लगाए जा रहे हैं। जाहिर तौर पर पूछताछ न सिर्फ प्रभाकर सेल से होगी बल्कि इसके अलावा Nawab Malik से भी पूछताछ होगी, क्योंकि वो लगातार जिस तरीके के गंभीर आरोप लगा रहे हैं, लेकिन उस आरोपों में कितनी सच्चाई है ये जरूर अब ये विजिलेंस टीम खंगालेगी। और Nawab Malik की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं, जिस तरीके से वो एक के बाद एक इस पूरे मामले में झूठ परोस रहे हैं। Nawab Malik लगातार SameerWankhede को लेकर एक के बाद एक तमाम झूठे और निराधार आरोप उन पर लगा रहे हैं और एक बार फिर से उनकी तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए SameerWankhede की पहली शादी का पूरा ब्यौरा सामने रखा है। Nawab Malik ने कहा है कि 7 दिसंबर 2006 गुरुवार की रात समीर दाऊद वानखेड़े और शबाना कुरैशी का बीच निकाह हुआ था। ये निकाह Mumbai के अंधेरी लोखंडवाला कॉम्प्लेक्स में हुआ था। इतना ही नहीं, एक ट्वीट में उनकी तरफ से ये लिखा गया है कि निकाह में तैंतीस हजार रुपये मेहर के रूप में अदा किया गया था। इसमें गवाह नंबर 2 अजीज खान थे, जो कि SameerWankhede की बहन यास्मीन वानखेड़े के पति हैं। तो अभी भी समीर दाऊद वानखेड़े Nawab Malik की ओर से लिखा जा रहा है, कहा जा रहा है, लेकिन इसको लेकर लगातार SameerWankhede का पूरा परिवार ये खुलासा कर चुका है कि उनके जो पिता है उनका नाम दाऊद वानखेड़े नहीं है बल्कि ज्ञानदेव वानखेड़े है। फिर चाहे वो तमाम डॉक्यूमेंट्स उनके खंगाल सकते हैं, बर्थ सर्टिफिकेट से लेकर उनका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो भी उनके परिवार की ओर से जारी किया गया है। लेकिन Nawab Malik जाहिर तौर पर इस झूठ पर पर्दा डालने के लिए लगातार एक के बाद एक झूठ बोल रहे हैं और अब ये एक और झूठ उनकी तरफ से परोसा गया है। लेकिन जांच अब Nawab Malik की जरूर होगी, चूंकि जिस तरीके से ये कहा जा रहा है कि SameerWankhede दरअसल एक मुस्लिम परिवार से थे, लेकिन उन्होंने धर्म परिवर्तन किया, उसके बाद वो दलित बन गए, फर्जीवाड़ा से उन्होंने नौकरी पाई है। ये तमाम आरोप हैं जो उनकी तरफ से लगाए गए हैं। लेकिन किस तरीके से Nawab Malik अपने ही बुरे जाल में फंस रहे हैं, ये दरअसल उनकी परिवार की तरफ से जो तमाम डॉक्यूमेंट शेयर किए गए हैं उसमें बड़ा खुलासा हुआ है कि Nawab Malik दरअसल तमाम उनके दस्तावेज को एडिट करके ये सोशल मीडिया पर जारी कर रहे हैं। लेकिन उनकी पत्नी की ओर से ये साफ तौर पर कहा गया है कि Twitter पर जिस तरीके से Nawab Malik झूठ परोस रहे हैं उससे कुछ नहीं होगा, जो कानूनी कार्रवाई होगी वो अब कोर्ट में होगी, कोर्ट में आमना सामना होगा। जाहिर तौर पर चूंकि Nawab Malik के ये आरोप कितने झूठे और निराधार हैं, ये लगातार खुलासा हो रहा है। और जहां तक बात SameerWankhede की शादी की है तो आपको बता दें SameerWankhede ने खुद ये बात मानी थी कि शबाना कुरैशी के साथ का निकाह हुआ था, लेकिन 2016 में उन्होंने आपसी सहमति से तलाक ले लिया था। उसके बाद उन्होंने दूसरी शादी की थी जो कि हिंदू मैरिज एक्ट के तहत हुई थी। ये उनकी पत्नी क्रांति वानखेड़े ने हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए खुलासा किया था। तो तमाम सच्चाई सामने है, लेकिन Nawab Malik किस तरीके से Sameer Wankhede पर पर्सनल अटैक कर रहे हैं, किस तरीके से उनकी कुंडली खंगाली जा रही है, ये लगातार देखने को मिल रहा है। लेकिन Nawab Malik ये सब कुछ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अब Nawab Malik फंस चुके हैं। एक तरफ एनसीबी ने इस पूरे मामले में जांच बैठा दी है, वहीं दूसरी ओर Nawab Malik के खिलाफ अब एफआईआर भी दर्ज हो चुकी है और अब उनके खिलाफ तैयारी कहीं ना कहीं हो चुकी है कि किस तरीके से Nawab Malik को इस पूरे झूठ का जवाब दिया जाए। फिलहाल आपको बता दें, अब किरण गोसावी से लेकर तमाम जो एनसीबी के गवाह हैं वो सामने आ रहे हैं कि प्रभाकर सैल ने जो दावे किए हैं वो पूरी तरीके से झूठे हैं। और इतना ही नहीं, कल आर्यन खान के वकीलों की ओर से बॉम्बे हाई कोर्ट में जो एफिडेविट दिया गया है उसमें भी ये कहा गया है कि दरअसल प्रभाकर सैल और पूजा डडलानी जो कि Shah Rukh खान की मैनेजर हैं, उनके बीच कोई भी पैसों को लेकर बातचीत नहीं हुई है। तो फिर ये 25 करोड़ की डील की बात कहां से आई है, कहां से ये बात सामने आई है कि 8 करोड़ रुपए इस डील में से Sameer Wankhede को जाने हैं आर्यन खान को बचाने के लिए? तो ये कहानी कहां से बुनी जा रही है, ये स्क्रिप्ट कहां से तैयार हो रही है, कौन ये स्क्रिप्ट तैयार कर रहा है? सवाल यही है, क्या उद्धव ठाकरे सरकार Nawab Malik के दामाद समीर खान को बचाने के लिए ये पूरी स्क्रिप्ट लिख रही है? ये सवाल है जो देश की जनता और खासतौर पर Maharashtra की जनता अब Nawab Malik से पूछ रही है। लेकिन फिलहाल Nawab Malik के और प्रभाकर सैल जो कि किरण गोसावी के बॉडीगार्ड है, उन्होंने जो आरोप लगाए हैं उनकी जांच होनी जरूरी है। दूध का दूध और पानी का पानी होना जरूरी है। यही वजह है कि अब ये 5 सदस्यीय टीम जो है राजधानी Delhi से Mumbai पहुंच गई है, जो इस पूरे मामले की जांच करेगी और जाहिर तौर पर Nawab Malik की मुश्किलें अब कई गुना बढ़ती नजर आ रही हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, आपको बता दें Nawab Malik पर जिस तरीके से अब शिकंजा कसता जा रहा है, मुश्किलें लगातार अब Nawab Malik की बढ़ रही है। जो विजिलेंस टीम है वो Mumbai पहुंच चुकी है। ऐसे में अब Nawab Malik ये मान रहे हैं कि Mumbai के क्रूज पर ड्रग पार्टी हुई थी और एक बड़े ड्रग माफिया ने इस पार्टी को आयोजित किया था। आपको बता दें ये वही Nawab Malik है जो शुरू से ये कह रहे हैं कि कोई ड्रग पार्टी नहीं हुई, Sameer Wankhede ने इस फर्जी रेड को अंजाम दिया है। लेकिन अब Nawab Malik ये कह रहे हैं कि जो लोग जांच करने आए हैं मैं उन्हें ये कहता हूं कि क्रूज की सीसीटीवी फुटेज को खंगाला जाए, वहां से दुनिया का बहुत बड़ा ड्रग माफिया उस पार्टी में था, उन्हीं लोगों ने यह पार्टी आयोजित की थी। खेल तो हो गया, लेकिन खेल का खिलाड़ी दाढ़ी लिए घूम रहा है, इसका जवाब एनसीबी को देना पड़ेगा। ये Nawab Malik का बयान है जो अब सामने आया है, जिससे साफ तौर पर समझ आ रहा है कि Nawab Malik अब अपने बुने जाल में फंस चुके हैं और शिकंजा अब एनसीबी का Nawab Malik पर गहराएगा। यही वजह है कि अब Nawab Malik इस तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं, सीसीटीवी फुटेज की बात कर रहे हैं। अब कहीं ना कहीं आरोप जो है वो एक ड्रग माफिया पर मढ़े जा रहे हैं Aryan Khan को बचाने के लिए और अपने दामाद समीर खान को बचाने के लिए Nawab Malik ये तमाम हथकंडे अपना रहे हैं, लेकिन मुश्किलें Nawab Malik की कई गुना बढ़ चुकी हैं। वहीं BJP की ओर से इस पूरे मामले में पूर्व मुख्यमंत्री Maharashtra के देवेंद्र फडणवीस का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि अधिकारियों को धमकाना सही नहीं है, अगर गवाहों की विश्वसनीयता को नष्ट करने की कोशिश की गई है तो कोई भी गवाह बनने के लिए आगे नहीं आएगा। हालांकि अगर अधिकारियों के खिलाफ आरोप लगाए गए हैं तो एनसीबी को भी जांच करनी चाहिए, ये उनकी तरफ से साफ तौर पर कहा गया है, क्योंकि SameerWankhede पर यह आरोप लगाए गए हैं। हालांकि SameerWankhede ने सामने आकर उनके परिवार ने भी बाकायदा इन तमाम आरोपों का जवाब दिया है, लेकिन जांच होनी जरूरी है। SameerWankhede पर लगे आरोप झूठे साबित होते हैं तो जाहिर तौर पर उद्धव ठाकरे सरकार कहीं ना कहीं पूरी तरीके से फंस चुकी है और मुश्किलें उद्धव ठाकरे सरकार के लिए बढ़ चुकी हैं, क्योंकि जो सरकार खुद Maharashtra में इस पूरे ड्रग नेक्सस को बढ़ा रही है, इसको प्रोत्साहित कर रही है, इन ड्रग माफियाओं का प्रोत्साहन किया जा रहा है, तो जाहिर तौर पर उद्धव ठाकरे सरकार के इन ड्रग माफियाओं से क्या कनेक्शन है, ये सवाल भी अब देश की जनता पूछ रही है। लेकिन फिलहाल ये जांच जारी है और इस बीच किरण गोसावी का ये बड़ा खुलासा कि वो पूरी जांच में सहयोग करने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं, लेकिन जांच प्रभाकर सैल की भी होनी चाहिए, जांच उन आरोपों की भी होनी चाहिए जो प्रभाकर सैल ने लगाए हैं। और साथ ही ये भी कहा है कि इसके लिए उन्हें दरअसल पैसे दिए जा रहे हैं, पैसों की डील हो रही है और टू बी एच के फ्लैट जो है उसका, अ, दावा भी उन्होंने किया है कि Nawab Malik ने प्रभाकर सैल को इस कार के लिए ये टू बी एच के फ्लैट दिया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।